नमस्कार खबर हर्दोई से माधोगंज हर्दोई में जहां सरकार से लेकर जिला प्रसासन हर्ष फाइरिंग पर रोक लगाई है बहीं जन्पद हर्दोई के माधोगंज में अपना दबदबा बनाने के लिए हर्ष फाइरिंग का जुनून सबार है लोग समारों में भी फाइरिंग करने से बचते हैं लेकिन हर्ष फाइरिंग का खुद ही अपना वीडियो बना कर सोसल मीडिया पर अपलोड कर रही है ऐसा ही ताजमामला जनपध हर्दोई के माधोगंज का है जहां सुभास गुपता नाम का व्यक्ति दीपावली पर अपनी लाइसेंसी राइफल से एक की बादे कई बार करता हुआ हर्ष फाइरिंग नजर आ रहा है और फाइरिंग करने वाले सूरज गुपता नाम से सोसल मीडिया यूजर्स ने सोसल नेटवर्किंग साइड फेस्बुक के एकाउंट पर अपना हर्ष फाइरिंग का वीडियो अपलोड किया हर्ष फाइरिंग के चलते कितनी व्यक्ति उन्हें अपनी जान गवाई है उसके बाद भी करने से बाज नहीं आ रहे वीडियो वाइरल होते ही पुलिस बिभाग में हड़कम मच गया फाइरिंग करने वाले आरोपी के खिलाफ पुलिस कारवाही में जुट गई है बही इस प्रक्रण पर एडिशनल एस्पी अनिल कुमारी आदव ने जानकारी देते हुए बताया कि हर्ष फाइरिंग का वीडियो सोचल मीडिया पर बाइरल हुआ है मादोगंस थाने पर अभियूग पंजिक्रत कराया गया तता राइफल को थाने पर जवा करा ली गई है रिपोर्ट बना कर जिलादिकारी को प्रेसित की जा रही है हर्ष फाइरिंग का वीडियो थाना मादोगं जंपत हर्दोई का है जिसमें एक बेक्ति हैं संतोज गुपता जो की कस्वा मादोगं के निवासी है इनके दोरा दिवाली के असरबर असलह से फाइरिंग की जा रही है पुलिस को जैसे ही वारिल बीडियो के जानकारी मिली पुलिस ने ततकाल उचित धरों में अभियोग पजीत किया है और असलह को थाने पर जमाकरा लिया गया है तथा इनके विरुद सर्थ निलम्मर की रिपोर्ट जिलादिकारी मादोगं को फ्रेश की जा रही है हरदोई सिबीरो चीफ रई प्रकार शुकला के साथ कैमरा मैन प्रमूत कुमार की खास रिपोर्ट